हेलो फैंड्स आप सभी का इस्टेडिमेंट पर श्वागत हैं बीपीएसी से रिलेटेड हम करेंट अफेर्स की एक सीरीज कर रहे थे जिसमें कि हम करेंट अफेर्स के कोस्टन्स को देखते हैं तो आज इसी कॉंटेक्स्ट में आज चोदा हुआ टेस्ट है लेकिन ऐसा नहीं है कि वो पुराना डाटा है क्योंकि सरकार की डाटा है वो प्रतिवर्ष अप्रिल मन्त में जारी होती है तो ये पूरा वीडियो उसी पर अधारित है और उसके बाद भी आपको बहुत से किताबों में हो सकता है कुछ-कुछ के डाटे अलग मिले लेकिन आपको सरकारी डाटा को ही फॉलो करना है मैंने जो आपको इसमें एंसर उपलाब्द कराई है उसको आप ज़्यादा इंपोर्टेंट मानिएगा क्योंकि ये ऑथेंटिक सोर्से से है ठीक है तो अगला जो डाटा सरकार का आएगा वो अप्रेल 2019 में आएगा इसलिए जो है हम इसी को फॉलो करेंगे अभी करेंटली कहीं पर दूसरा मिला है तो ज़्यादा उसे लेकर सोचना नहीं है कि हाँ ये सही है वो सही है तो आप कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं अगर आपको ऐसा कुछ मिलता है तो इससे सभी को फायदा होगा चलिए वीडियो को सुरू करते हैं उसे पले अगर आप नए है तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजेगा या सब्सक्राइब का बटन होगा टिक कर दिजेगा ताकि आपको रिसेंट अपडेट मिलता रहा है चलिए शुरू करते हैं पहला प्रस्न देखते हैं बिहार सरकार के साथ नीश्चाय कार्जकरम जो की काफी इंपोर्टन कार्जकरम है बिहार सरकार का उसको उसके लिए पांच साल का अनुमानित खर्च कि आप सब के अंत अंत में करोड़ है तो आपको बताना है इसमें से कोन सा राइट एंसर होगा या पांच वाप्सन भी आपके लिए इनमे से कोई नहीं या एक से अधिक बतायी राइट एंसर का होना चाहिए पहले प्रश्चन का जो रिइट एंसर है ? दो लाख उन्चालिस हजार करो रुपए का ये जो है आकड़ा माना गया है कि साथ निश्चाय के अंतर का सरकार को लगभग इतना खर्च अगले पांच वर्षों में आ जाएगा दूसरा प्रशन देखते हैं बिहार में रेशम उत्पादन से सम्मधित टासर ये रेशम की इकाईया कहां पे इस्थित है ये जेनुइन प्रशन है मतला हमेशा से इंपोर्टेंट रहा है दो तीन मारी ये बीपेसी में आ भी चुका है इसलिए इसे मैंने शामिल किया था भा ज्यादा चांस है कि भागलपूर उसका एंसर होगा इसको ध्यान में रखिएगा तीसरा प्रशन देखते हैं बिहार में कहां टेक्स्टाइल है हम हैंडलूम पार्क की आस्थापना की गई है ठीक है बीटा पटना कहलगाउं नलांदा इनमें से कोई नहीं राइट एंसर क जो है कहलगाउं अब कहलगाउं कहां है यह मैं नहीं बताऊंगा यह आपको नीचे कमेंट में बताना है कि कहलगाउं बिहार के किस जीले में स्थित है क्योंकि इससे जो है आप थोड़ी सी खोजबिन भी करेंगे और उसके बाद मैं वैसे एंसर दे दूंगा आज साम में यह एंसर देंगा लेकिन आपको भी बताना है मैं भी एंसर में आपको प्रोवाइट कर दूँगा कि कहल गाओ किस जीले में है कमेंट के माद हम से आप सब बताईए कहल गाओ कहा है चोथा प्रस्त देखते हैं बिहार में काटी बिजली उत्पादन निगम लिमिटेड कितनी बिजली उत्पादित हो रही है वर्तमान में इससे कितना जो है मेगावाट उत्पादन हो रहा है 320 मेगावाट 220 मेगावाट 471 मेगावाट 380 मेगावाट इन में से कोई नहीं बताईए चार का एंसर क्या होना चाहिए तो चार का जो एंसर है वो है 220 मेगावाट अब इसमे पे जो उत्वादन है वो है 220 मेगावाट का वर्तमान में आगे आते हैं पांच वे पे बिहार के किस जिले में वानिकी विश्विद्याले की अस्थापना की स्विकिर्ती दी गई है ठीक है वानिकी विश्विद्याले किस जिले में सुरू करने की मतलब स्विकिर्ती मिल गई वानिकी विश्विदाले कहां तो मुंगेर में चलिए आगे आते हैं बिहार में नियुम्तम प्रति ब्यक्ति आये किस जीले की है बहुत अच्छा कोशन है इसको देखते हैं नियुम्तम प्रति ब्यक्ति आये पूछा गया है मैक्सिमम पूछा जाता तो आप अराम से बोल द अगर बात करें नियुंतम में और दूसरे कौन कौन से जिले हैं तो सीवहर के बाद जो है मतलब सीवहर से उपर सबसे नीचे कौन है सीवहर उससे ज़स्ट उपर कौन है तो वो है सुपॉल ठीक है उसके बाद अगर हम बात करें तो सुपॉल से ज़स्ट उपर है मध्यपूरा मध्यपूरा MP लिख देते हैं इसको और उसके बाद जो है Araria AR लिख देते हैं Araria अगर maximum की बात करें कि मतलब निउन्तम ये हो गया अब हम अगर maximum की बात करें कि कहां पे सबसे अधिक है मतलब परती बेखती आए तो वो उसमें जो answer आएगा वो होगा पटना पटना एक पे आएगा दूसरे rank पे आएगा मुंगेर ये ध्यान में रखेगा तीसरे पे आता है बेगू सरा बीजी लिख देते हैं बेगू सरा और उसके बाद आएगा भागलपूर बीजी इसको भी लिख देते हैं भागलपूर छीक है तो ये याद रखेगा करम वैसे करम में जादा नहीं पूछेगा लेकिन एक दो याद रखेगा पट्ना मुंगेर अधिकतम में याद रखेगा अन्निउंतम में याद रखेगा सिवहर एंड सुपॉल यहीं दो बस याद रखेगा तो आपका काम हो जाएगा जादा वो नीचे नहीं जाएंगे दूसरे करम तक ही पूछेंगे तो इसको आप लोग ध्यान में रखेगा सात्वा प्रशन देखते हैं वर्स 2016-17 में बिहार अजपूल निर्मान निगम का शुध लाब कितना था चुकि यह सरकारी डाटे अप्रील में आते हैं तो 2016-17 का डाटा 2018 के अप्रील में आया है तो 2017-18 का डाटा है वो 2019 में आएगा तो इसलिए यह उसी पैधारित प्रशन है तो इसलिए कन्फ्यूज नहीं होना है कि पुराना डाटा है ठीक है चलिए अप्संस देखते हैं 29 करोर रुपे 68 करोर रुपे 100 करोर रुपे 504 करोर रुपे इन में से कोई नहीं चलिए जो राइट एंसर है वो 7 का क्या है तो 2 होगा 68.8 करोर रुपे अगला प्रसंद देखते हैं मार्च 2016 में बिहार में रेल घहना तो अर्था आत कुल रेल रूट प्रती हजार वर किलोमेटर कितनी थी ठीक है 49.6 इन में से कोई नहीं बताए ये राइट एंसर क्या होना चाहिए आठ का जो राइट एंसर है वो है 49.6 रेल घहना तो जो है प्रती हजार में पूछा गया है वर किलोमेटर में तो इसको याद रखेगा 49.6 है किलोमेटर ओके आगे आते हैं 9 नमबर देखते हैं मार्च 2016 में बिहार में प्रती लाक आबादी पर रेल रूट मार्ग अर्थात रेल घहना तो कितनी मानी गई है ये घहना तो पूछा इसमें पहले परश्ण में क्या पूछा ता प्रती हजार वर किलोमेटर पे पूछा था तो रेल घहना तो कितना होगा, तो अपसंस है 4.9 km, 0.9 km, 1.2 km, 0.08 km, इन में से कोई नहीं, 9 का अंसर बताइए, 4.9 km, रेल का घहना तो जो है प्रती लाख अबादी पर कितना है, तो 4.9 km, अगला देखते हैं 10 नमबर, देश में रेल मार्ग में बिहार का हिश्या कितना प् 4.1 प्रतीशत, मतलब राष्टरी अस्तर पे पुछा गया, इसको ध्यान रखिएगा, 4.1 प्रतीशत, 5.6 प्रतीशत, 2.1 प्रतीशत, 0.91 प्रतीशत, और इन में से कोई नहीं, 10 का अंसर, 2 है, 5.6 प्रतीशत है, मतलब कि देश के कुल रेलवे का जो प्रतीशत है, विस्ता देखते हैं, वर्ष 2017 में पटना हवाई अडे पर, यात्रियों के कूल पटना हवाई अडे पर, यात्रियों की कूल संख्या कितनी थी, तो कोई दिकत नहीं है, पटना हवाई अडे पर, पटना हवाई अड़े पर यात्रियों की कुल संख्या पूछा गया है यात्रियों की कुल संख्या कितनी थी ठीक है 2017 का जो डाटा है उसके अनुसार बताना है 2018 का डाटा 19 में आएगा अप्रिल में तो इसका जो है 21.12.8000 दस लाख 2.01 लाख इन में से कोई नहीं बताईए राइट एंसर क्या होगा 11 का तो 11 का है 21.12 लाख अर्था अप्सन ए सही है 12 नमबर देखते हैं वर्ष 2016-17 में पटना हवाई अड़े पर वाहनों का आवा गमन था कितने मतलब संक्या में जो है वाहनों का आवा गमन संपन हुआ हवाई अड़े पर मतलब है कि फ्लाइट का ही पूछ रहा होगा जन्वीन सी बात है तो पहला अप्सन देखते हैं 9547 मतलब कि 9,547 और दूसरा है 10,379 तीसरा है 9,900 चोथा अप्सन है 15,508 और इन में से कोई नहीं बताईगे 12 का एंसर क्या होना चाहिए 12 का जो एंसर है वो है 15,508 ये जो है राइट एंसर है इतने जो है फ्लाइट्स आए गए 2016-17 में ठीक है अगला प्रश्न देखते है 13 नंबर वह 2017 में बिहार में टेलीफोन कनेक्शन की संख्या कितनी थी ठीक है तो 67.14 लाक मतलब 67 लाक 122 लाक 849 लाक 1 करोड 69 लाक इन में से कोई नहीं तेरा का एंसर बताइए तेरा का एंसर है तीन मतलब की 849 लाक इतने जो है कनेक्शन 2017 के डाटे के अनुसार थी 14 नंबर देखते हैं वर्तमान में GSM मोबाइल की सबसे अधिक ग्रहक बिहार में किस कंपनी से संबंदित है मतलब कि सबसे अधिक GMS GSM जो फोन होता है उसके जो है मतलब मोबाइल फोन उसके सबसे अधिक ग्रहक किस कंपनी के है BSNL, भारती एयर्टेल, रिलाइंस, टेलिकम, आइडिया इन में से कोई नहीं 14 का एंसर जेन्मेंसी बात है एयर्टेल बिहार में सबसे अधिक तो यहीं यूज होती है अगला देखते है अगला प्रशन है 15 नमबर बिहार में कौन सी टेलिकम कंपनी सबसे अधिक राजजासो का संग्रहन करती है मतलब कि सबसे अधिक राजजासो किस कंपनी को प्राप्त होता है अपसंस है आइडिया भारती एटेल रिलाइंस टाटा टेलिकम इन में से कोई नहीं बता यह राइट एंसर क्या होना चाहिए तो इसका भी राइट एंसर भी है अर्था भारती एटेल भारती एटेल जो है सबसे ज़्यादा बिहार में प्रयोग की जाने वाली कंपनी है तो इसलिए जो है इसका राजश्रो सबसे अधिक है तो आज के लिए बस इतना ही फिर हम लोग मिलेंगे जल्दी अगली वीडियो में जो की 15 नंबर होगा टेस्ट ठीक है मिलते हम लोग अगली वीडियो में